चलिए नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका संदीप सर जीके में। तो शुरू करते हैं क्लास को। ये क्लास ऑल एग्जाम के लिए है। ऑल एग्जाम समझते हो? ऑल मतलब ऑल एग्जाम के लिए है, ठीक है। और इस क्लास में जो हम पढ़ते हैं एसएससी, रेलवे या स्टेट जो एग्जाम्स होते हैं उन सबके लिए जीके पढ़ाता हूं मैं। क्लास की टाइमिंग रात को नौ बजे रहती है या फिर दस बजे, है ना। तो नाइन पीएम होता है या फिर टेन पीएम क्लास होती है, दोनों में से आप कभी नौ बजे कभी दस बजे क्लास होती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फ्री चलता है, कोई पेड कोर्स लॉन्च हमारे द्वारा नहीं होता, हम सिर्फ फ्री पढ़ाते हैं, फ्री मतलब फ्री यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, ठीक है। अभी तक हमने हिस्ट्री के 32 वीडियो कर लिया है, पॉलिटी के 12 वीडियो, Geography के 12 video, miscellaneous sports art and culture के 20 वीडियो और मिक्स्ड क्वेश्चंस के वीडियो नंबर 8 है, है ना, 8 नंबर का वीडियो है। इतने सारे वीडियो हो चुके हैं बाबू। काउंट करोगे तो 32 और 24 कितना होता है, 24, 32 और 20 ये होता है 76, 32 76 ये हो गए, और 76 प्लस 8 कितना होता है, 84। 84 नंबर का वीडियो है, 84 नंबर का वीडियो, क्लियर। तो डेली क्लास में आइए, रेगुलर क्लास में आइए, है ना, और बेहतरीन तरीके से यही क्लास में आइए, कोई पेड कोर्स नहीं, यूट्यूब मतलब फ्री, मतलब फ्री सारे एग्जाम्स के लिए। तो अभी हमने ये हिस्ट्री हो गई, पॉलिटी हो गया, Geography हो गया, miscellaneous sports art and culture हो गया। उसके बाद जो मिक्स्ड क्वेश्चंस हमको करना था, मिक्स्ड क्वेश्चंस, मिक्स्ड क्वेश्चंस के सात वीडियो हो चुके हैं। आज वीडियो नंबर आठ है, इसमें हम लोग डेली 75 क्वेश्चंस करते हैं, एवरी डे 75 क्वेश्चंस। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? जल्दी बताओ फटाक से। आ, आसान क्वेश्चन है, जो क्वेश्चंस करा रहा हूं 95% क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर पेपर है। कोई क्वेश्चन एसएससी से निकाला है, कोई रेलवे से, कोई एमपी से, कोई यूपी, हरियाणा, बंगाल, बिहार, ऐसा ही क्वेश्चन हर जगह से निकाला हूं। आपको किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको प्रीवियस ईयर पेपर खरीदने की जरूरत नहीं है। मेरी ड्यूटी है खरीद खरीद के प्रीवियस ईयर पेपर मैं अच्छे से पढ़ा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। क्लियर है सर? चंपा चंपा कली सर, केजरीवाल जी का क्या होगा? जो जितना मैं समझ रहा हूं, इट्स हाई टाइम कि केजरीवाल जी को रिजिग्नेशन लगा करके, इस्तीफा लगा करके, मुझे लगता है, और या तो वो अपनी वाइफ को सीएम बना दें, उससे थोड़ा इमोशनल भी हो जाएगा मामला, और या फिर आतिशी मरलेना या सौरभ भारद्वाज को, क्योंकि लंबे समय तक खींच नहीं पाएंगे वो। और अगर वो जेल में रहते हुए सीएम बने रहेंगे तो हो सकता है आने वाले समय में रिकमेंडेशन हो जाए प्रेसिडेंट रूल का, और फिर और मामला फंस जाएगा। तो मुझे लगता है पर्सनली कि अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा लगा देना चाहिए, क्योंकि टेक्निकली गलत नहीं है वो, बट बहुत ज्यादा दिक्कत होगी फाइल साइन करना, मीटिंग करने में। तो मुझे लगता है उनको इस्तीफा लगा के अपनी वाइफ को सीएम बना देना चाहिए, और या फिर वो चाहें तो अपने कोई बहुत भरोसेमंद आदमी को, जैसे आतिशी मरलेना है या मनीष सिसोदिया है, वो सॉरी सौरभ भारद्वाज है, ऐसे बहुत सारे लोग इनके पास हैं जो भरोसेमंद वाले हैं, तो उनको सीएम बना देना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
कामाख्या मंदिर गुवाहाटी में है, आसाम में है ना। और जो शक्तिपीठ है, शक्तिपीठ में से एक शक्तिपीठ ये माना जाता है, ब्रह्मपुत्र नदी किनारे है, है ना। यहीं पे अंबुबाची मेला लगता है। चार पांच बातें बताई मैंने, चार पांच बातें नोट कीजिएगा। नीलांचल पर्वत, बिल्कुल सही बोला आपने। पहला पॉइंट की कामाख्या मंदिर जो है ये कामाख्या देवी को समर्पित है, असम में है, असम के पास गुवाहाटी में है, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है। यहाँ पर अंबुबाची मेला लगता है और ये नीलांचल पहाड़ी में है। और एक और क्या, यहाँ जो माता जी हैं उन्हें मासिक धर्म आते हैं, जैसे लड़कियों को आते हैं ना मासिक पीरियड्स, जिन्हें बोलते हैं अपन लोग, पीरियड्स आते हैं महीने के लिए, महीने में दो दिन तीन दिन के लिए, वैसे यहाँ पर ही जो माता जी बैठी है उन्हें मासिक धर्म आते हैं, वो पर्टिकुलर दो तीन दिन जो होता है वो मासिक धर्म माना जाता है। अगला सवाल है नेक्स्ट, सूर्य का प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है? जल्दी। <laughs> मंदिर, वाह सर। बैंक निफ्टी क्या लगता है? प्रिंस जोशी, अभी रुक जाओ थोड़ा सा, क्योंकि अभी चुनाव है, एक महीना रुक जाओ, मेरी पर्सनल सजेशन है। अप्रैल और मई थोड़ा सा बच जाओ चार जून तक, क्योंकि ना सरकार ऊपर नीचे कई बार हो जाती है, बहुत सारी चीजें होती है। हालांकि जो चांसेस वो है कि सरकार सेम ही रिपीट होगी, सीट ऊपर नीचे हो सकती है, सरकार तो सेम ही रहेगी, फिर भी रुक जाओ, अभी बहुत ज्यादा शेयर में पैसा लगाना मत, मामला गड़बड़ हो सकता है। सूर्य का प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना है? सात रंगों से। बच्चों वाला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष सात, बच्चों वाला क्वेश्चन था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कौन सी पुस्तक राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखी गई है? कौन सी किताब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा लिखा गया है? फटाक से आंसर भाई जल्दी जल्दी। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कुनिका चौहान, कुनिका नाम है आपका, कनिका सुना है मैंने, कनिका थी ना वो बेबी डॉल में सोने वाले जो गाना गाया था उसने, कुनिका पहली बार सुना है मैंने, अच्छा नाम वैसे। चलो एटीट्यूड गर्ल, वाह जी वाह, बहुत सुंदर। तो कौन सी पुस्तक राजेंद्र प्रसाद लिखी गई है? भारत इंडिया डिवाइडेड, इंग्लिश पढ़ना, कई बार हिंदी में ट्रांसलेशन यहां वहां होता है, ये एसएससी भी करती है, रेलवे भी करता है। तो India divided, an autobiography towards freedom, the discovery of India, glimpse of world, बिल्कुल सिंपल है, India divided, Rajendra Prasad, India divided is right answer. Clear है? चलिए अगला सवाल, कौन सी पुस्तक स्कॉटिश अर्थशास्त्री जेम्स मिल द्वारा 1817 में लिखी गई? बड़ा शानदार क्वेश्चन है सर। रिचार्ज एक्सपायर हो गया है, वाह, नाम है एटीट्यूड गर्ल, अब बताओ रिचार्ज नहीं हो पा रहा आपके मोबाइल का, वाह जी वाह, क्या बात, फिर किस बात का एटीट्यूड है भाई? हैं, बहुत सुंदर हो गया, इसका एटीट्यूड लिखे हुए, रिचार्ज खत्म हो गया वो तो ठीक बात था, एक्सपायर्ड हो गया है ठीक, तो किस चीज का एटीट्यूड है? सुंदर हो बहुत ज्यादा मेरे जैसे, इसका आंसर एटीट्यूड है क्या हो सकता है? तो कौन सी पुस्तक स्कॉटिश अर्थशास्त्री जेम्स मिल द्वारा 1817 में लिखी गई? बच्चों वाला क्वेश्चन है, कौन सी? A passage to India, a passage to India is right answer for this, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका है। अगला, स्वदेशी आंदोलन से प्रेरित होकर खालिस्तान ने भारत माता की अपनी प्रसिद्ध छवि को एक तपस्वी व्यक्ति के रूप में चित्रित किया। Moved by the Swadeshi movement, painted his famous image of Bharat Mata portraying her as an ascetic figure. बड़ा शानदार क्वेश्चन है।
जल्दी जल्दी आंसर वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना भैया। निशा गुप्ता बहुत दिन बाद दिखे बेटा क्लास में आप, वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना, चैनल चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। क्लियर? चलिए आंसर दीजिए। किरण निषाद आंसर बच्चे फटाक से। तो स्वदेशी आंदोलन से प्रेरित होकर खालिस्तान ने भारत माता पेंटिंग किसने बनाई थी? Sir Tagore is right answer. Clear? अगला, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी प्रदूषित पानी पीने से नहीं होती है? कौन सी है जो प्रदूषित पानी पीने से नहीं होती? पानी वानी थोड़ा ध्यान से पिया करो भाई, आजकल बहुत सारी चीजें चल गई है, है ना, पानी पानी थोड़ा बाहर अच्छे से पिया करो, ठीक है। आप में से किसी ने शैतान मूवी देखा? किसी ने शैतान मूवी देखा क्या? अगर नहीं देखा तो वन टाइम अच्छी मूवी देख सकते हो। और जो उसमें दिखाया है ना, वो हमारे घर में गांव में पहले से बोलते हैं कि कभी किसी कोई कुछ खाने के लिए दे तो आ, मत खाओ बाहर, किसी का बिना पहचान वालों को पानी नहीं पीना चाहिए। बहुत देखो ये वसीकरण भूत प्रेत अलग चीज है। मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं। मेरे एक भैया हैं, बुआ के बेटे, वो एक बार मैहर गए थे घूमने। मैहर मतलब मध्य प्रदेश में जगह है, बड़ी फेमस मंदिर है, वहां पे घूमने। तो वहां पर ऑटो में बैठे तो बहुत सारे लोग दर्शनार्थी थे, दर्शन करके आ रहे थे, तो बोले लो ये प्रसाद खा लो। उनने माता रानी का प्रसाद खा के खा लिया और गुरु खा तो लिया, उसके बाद हो गए बेहोश। बेहोश हुए तो उनका मोबाइल वोबाइल सब छीन लिया, पैसा वैसा करके, और ऑटो से इनके हल्का धीरे किनारे फेंक के निकल गए। बाद पुलिस पुलिस आई, तब देखा क्या हो गया। जब होश होश में आए दो चार छह घंटे बाद, तब मालूम चला कि प्रसाद में कुछ मिला दिया गया था उनको खिलाने के लिए। तो आजकल बहुत सारे लोग थोड़ा टाइप के होते भैया, थोड़ा ध्यान रखा करो। जो शैतान मूवी में दिखाया है भूत प्रेत वसीकरण, वो अलग चीज है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं जनरली बात कर रहा हूँ कि आजकल नशे पदार्थ दे के, अभी एक और हमारे गांव के बाजू में तहसील है, वहां पे हुआ था। एक व्यक्ति थे, वो कहीं जा रहे थे ट्रेन में, उनको ट्रेन में सामने वाले बैठे आदमी ने कुछ दे दिया, इन्हें पी लिया, पीने के बाद वो भाई बेहोश, पूरा सारा सामान लेके चला गया वो। कौन सी बीमारी प्रदूषित पानी में पीने नहीं होती है? तो कौन सी नहीं होती भाई? रेबीज नहीं होता। रेबीज बहुत खतरनाक बीमारी है, डेंजरस है। कभी भी अगर हो, बहुत सारे बच्चे दो बी, दो बीमारियों को बहुत लोग सीरियसली नहीं लेते, लेकिन बहुत डेंजरस है। हाथ जोड़ के निवेदन है, कभी कुछ हो तो प्लीज कर लिया करो। एक तो टेटनेस कभी भी हाथ में लगता है, कुछ भी हल्का हाथ में लग जाए, चाकू या कुछ भी सब्जी काटते टाइम, स्पेशली लड़कियां जो होती हैं खाना बनाते समय थोड़ा लग जाता है, आप तो कोशिश करो साल में दो इंजेक्शन टेटनेस के लगवा लो, एक जनवरी में एक जुलाई में कराई लो। बहुत डेंजरस बीमारी होती है टेटनेस, फिर ले, दे, लेने के देने पड़ जाते हैं। और ऐसी एक और है भाई रेबीज, बड़ा खतरनाक है। कभी कोई बिल्ली का कुत्ता पंजा वंजा लग जाए ना, तुरंत दवाई करा लो, इंजेक्शन लगवा लो, अदरवाइज जितना खतरनाक है उसके बाद फिर ठीक होने के चांसेस नहीं आपके, फिर आप ठीक नहीं हो सकते। ये कभी भी हो, और जैसे आप लोग अभी हैं, आपके घर में कोई छोटे बच्चे होंगे, थोड़ा ध्यान दीजिए इन चीजों का। अगला, जिंक और sulphuric acid, zinc sulphate plus क्या होगा? ये अच्छा क्वेश्चन है, ntpc 2021 का क्वेश्चन है, ntpc 2021 का।
जल्दी। रेबीज, हाँ रेबीज तो बताया बेटा मैंने। तो जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड में जिंक सल्फेट बनेगा और उससे क्या निकल जाएगा भाई? बिल्कुल सिंपल, हाइड्रोजन निकल जाएगा। नेक्स्ट, कौन सा प्राकृतिक अम्ल क्षार संकेतक नहीं है? जल्दी आंसर दो। Which of the following is not a natural acid base indicator? कौन सा नहीं है? जल्दी जल्दी भाई, 84 नंबर का वीडियो है, चौरासी वीडियो हो चुके हैं भाई साहब, 84 वीडियो बहुत बड़ी बात है। दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, चार महीने में हमने 84 वीडियो किए हैं सिर्फ ये वाले, और बाकी जी के खजाने की लंबी प्लेलिस्ट पड़ी है 50 55 60 वीडियो की अलग से है। ये जो टॉपिक है 32 वीडियो हिस्ट्री के, 12 वीडियो पॉलिटी के, 12 वीडियो Geography के, 20 video miscellaneous sports art and culture के, और आठवें नंबर का वीडियो ये वाला है। तो टोटल 84 वीडियो हो चुके हैं, जिसने नहीं देखा अच्छे से देख लेना, मैं गारंटी दे रहा हूं बहुत सारी चीजें यहीं से आएंगी। तो प्राकृतिक अम्ल क्षार संकेतक कौन सा नहीं है? <laughs> ठीक है, अगला नेक्स्ट, 1859 में कोलकाता में पहली जूट मिल कहां स्थापित की गई थी? जल्दी, 1859 में कोलकाता में पहली जूट मिल कहां स्थापित की गई? बहुत ही शानदार क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में आ चुका है। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना, चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। <coughs> अभी जैसे हम सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस कर रहे हैं ना, आने वाले एक आध महीने बाद हम लोग फिर टॉपिक वाइज में आ जाएंगे। आप लोग साथ नहीं दिए, मेरा क्या करूं यार। अगर साथ दे दिए होते तो जिस तरीके से हमने छह बजे वाली क्लास स्टार्ट की थी, मस्त छह बजे वाली क्लास में हमने टॉपिक वाइज शुरू किया था, अभी तक वहां पे कम से कम हमारे पचास सौ सौ से ज्यादा टॉपिक हो गए होते, हंड्रेड प्लस टॉपिक हो गया होता। और यहाँ पे जो मामला चल रहा है चल, चल ही रहा है, लेकिन आप लोग साथ ही नहीं देते भाई। पचास सत्तर अस्सी बच्चे के लिए थोड़ी लाइव आता है इंसान यार। ऐसा भी नहीं कि चलो पेड़ बेच रहे हैं तो पेड़ बिक जाए तो काम हो जाएगा अपना। यहाँ पे टारगेट है भाई हजार दो हजार चार हजार बच्चे लाइव कब होंगे जब आप थोड़ा सपोर्ट करोगे। अब आपको सपोर्ट भी नहीं करना, स्वार्थी भी बनना है, सेल्फिश भी बनना है, वीडियो भी ढेर सारे चाहिए, टॉपिक भी ढेर सारे चाहिए, तो कैसे चलेगा यार। चल 1850 में कोलकाता पहली जूट मिल, ठीक है, रिश्रा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा अधिनियम ब्रिटिश भारत में 1878 में अधिनियमित किया गया था? 1878 में कौन सा नियम अधिनियमित किया गया था? चंपक कली कैसा साथ दे, शेयर करते वीडियो, मेरे को तो आज तक ना दिखा। फेसबुक चलाता हूं, इंस्टाग्राम चलाता हूं, बाकी सारी स्टोरी आप लगा लोगे दुनिया भर की। आज तक मेरे को एक काफी बच्चे हैं जो वीडियो शेयर कर देते हैं इंस्टाग्राम में कभी कभी या फेसबुक में। ईमानदारी से दिल में हाथ रख के बताओ कब शेयर किया आपने। अगर ईमानदारी से डेली एक video per day Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp में शेयर कर दो तो फिर यही तो मैं पैसा थोड़ी ना मांग रहा हूं कि सपोर्ट के लिए पैसा दो, पैसा कब मांगा मैंने? वीडियो शेयर तो बोल रहा हूं भाई। कौन सा अधिनियम ब्रिटिश भारत में 1878 में अधिनियमित किया गया था? बिल्कुल सिंपल है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, है ना। ये किसके समय हुआ था जल्दी बताओ, ये किसके समय बना और किसके समय समाप्त हुआ? दोनों आंसर दो जल्दी से। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसके समय बना और किसके समय समाप्त हुआ? दोनों क्वेश्चन बड़े फेमस है, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। जल्दी आंसर दीजिए।
चलिए बहुत सुंदर, बिल्कुल बना किसके समय? लिटन के समय बना और रिपन के समय समाप्त हुआ, बिल्कुल सिंपल, बहुत शानदार, वेरी गुड। अगला, खाली स्थान अरुणाचल प्रदेश की गैलो जनजाति का त्योहार हर साल अप्रैल में मनाया जाता है। बड़े शानदार क्वेश्चन है बाबू, अच्छे से पढ़ोगे तो काम हो जाएगा। बहुत ही शानदार शानदार क्वेश्चन करा रहा हूं मैं। जो बच्चा रेगुलर वीडियो देख रहा है, आप में से बहुत सारे बच्चे जो रेगुलर हैं, जैसे अंकिता साहा है, है ना, अमन बेवड़ा है, वो अमन बेवड़ा और शशांक पांडे हैं, स्वीटी कश्यप, अंशुमान केसरी है। अंशुमान केसरी बहुत बार बार कभी कभी घूमने आते हो भाई तुम, अभी बहुत दिन से नहीं देख रहे हैं ना। और आपके शक्ति सलोनी है, किरण निषाद है, बहुत सारे बच्चे, अर्चिता यादव है, बहुत सारे बच्चे हैं जो रेगुलर हैं। लगभग अपने पास रेगुलर वाले बच्चे, नए नए बच्चे बहुत ही कम आते हैं अपने पास। और ये बच्चे 84 वीडियो देख चुके हैं। मैं गारंटी देता हूं जिस तरीके से हम अच्छे से कर रहे हैं ना, बहुत सारे क्वेश्चंस हमारी क्लास से होंगे, ये एक वादा है मेरा। गैलो जनजाति का त्योहार हर साल अप्रैल में मनाता है, कौन सा है आपका? मीदम मीफी। क्या बोलते हैं इसको? मीदम मीफी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मीदम मीफी। अमनदीप, बहुत शानदार। अगला, माई एक्सपीरियंस विद ट्रूथ किसने लिखा है? बच्चों वाला क्वेश्चन हटा दो। अगला, नेक्स्ट। अच्छा मनीषा वैष्णव, आप क्लास में रहते हो? बहुत दिन से कमेंट नहीं देखा। एक कमेंट शुरू में कर दिया करो, बीच में क्लास में कहीं भी, क्लास के स्टार्टिंग में जब स्टार्ट होती है पांच छह मिनट होता है ना, एक कमेंट छोड़ दिया करो तो याद रहता है कि चलो आप क्लास में हो। अदरवाइज मुझे तो यही लगेगा कि आप क्लास में नहीं आ रहे हो। तो जो भी बच्चा कमेंट नहीं करता वीडियो में, तो वो क्लास के पांच छह सात मिनट होने में बाद में एक मैसेज छोड़ दो तो पता चलता है कि चलो भाई आप क्लास में हो। 1975 के आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी, 1975 का जो आपातकाल था उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? वाह अंकिता साहब, बहुत शानदार बेटा। शशांक पांडे जौनपुर, चंपक। अच्छा क्लास ध्यान रखना, अभी तीन चार दिन क्लास नहीं लूंगा मैं, है ना, तीन चार दिन क्लास नहीं लूंगा। मेरी कोशिश रहेगी कल मैं दिन में क्लास लूंगा, डे में, क्योंकि मेरी आठ बजे ट्रेन है, रात को आठ बजे ट्रेन है। मैंने आपको पहले बोला था कि घर जाना पड़ेगा, मजबूरी है, जाना ही पड़ेगा, क्योंकि सिस्टर का चौक है जिसको पथ बोलते हैं, लेके जाना पड़ेगा। और सबसे दिक्कत वाली बात है कोई नहीं जा पा रहा है, मतलब बड़े भैया भी नहीं आ रहे, भाभी भी नहीं आ रही, बड़ी बहन, जिया जी, छोटी, सके, मतलब कोई नहीं, सबकी छुट्टी, दुनिया में बहुत सारी चीज होती है। तो ये था कि यार चलो एक आदमी तो अवेलेबल हो जाए कम से कम, तो मैं जा रहा हूँ, तो मैं कल से छुट्टी होगी, मतलब कल अगर दिन में क्लास ले ली तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज फिर हमारी पांच या छह तक छुट्टी, तीन चार दिन लगातार छुट्टी रहेगी। शॉर्ट्स वीडियो करता रहूंगा वहां से मैं, और बाकी छुट्टी रहेगी, बाकी लैपटॉप लेके जा रहा हूं, अगर सब ठीक रहा तो फिर मैं लैपटॉप से क्लास जरूर लूंगा। मेरी कोशिश रहेगी मैं आपको लैपटॉप से दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट जितना हो सके पढ़ाऊंगा। लैपटॉप लेके जा रहा हूं, अगर मुझे समय मिला तो क्लास ले लूंगा क्लास लैपटॉप से। एट नाइनटीन सेवेंटी फाइव में कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद, ये सबसे बुजुर्ग राष्ट्रपति माने जाते हैं, ठीक है। चलो अगला, निम्न ताप, तापमान मापने का यंत्र कहलाता है, instrument for measuring low temperature is called. Low temperature मापने का यंत्र कहलाता है। मिथुन नाथ, आप पहली बार कमेंट पढ़ रहा हूं, बताओ आपका मैं, आप बोल रहे हो कि आप रेगुलर स्टूडेंट हो, पहली बार पढ़ रहा भाई कमेंट आपका।
सब शीतला, हाँ शीतला अष्टमी होती भाई हमारे यहाँ। आज जो हमारी खाना बनाने वाली आंटी आती है वो प्रसाद लेके आई थी शीतला अष्टमी का, तो यहाँ पे तो बहुत बड़े मात्रा में मनाई जाती है, हर जगह एमपी में होती है। निम्न तापमान को मापने के लिए कौन सा होता है आपका? क्रायोमीटर। क्रायोमीटर निम्न तापमान, ठीक है। चलो अगला, जब बर्फ पानी पर तैरती है तो उसका खाली स्थान भाग पानी के बाहर रहता है। मतलब ये क्रायोमीटर कैसे याद करोगे? जैसे अपनी क्लास में एक लड़का आता है अमन। अब अमन जो है, अमन मान लो ठंडा है, ठंडा गार समझते हो ना, ठंडा है थोड़ा सा, मतलब ऐसा टाइप का है, बिल्कुल ठंडा है, कुछ करता ही नहीं है। तो टेम्परेचर को हॉट नहीं है, मान लो ऐसा हॉट नहीं है, लो टेम्परेचर है। अब जब लो टेम्परेचर है तो जब अमन की शादी होगी तो अमन की वाइफ बहुत परेशान होगी कि बताओ हमारे हस्बैंड जो है ठंडे हैं, बहुत ठंडे हैं, तो लो टेम्परेचर है। तो वो क्या करे, गाना गाएगी क्राई करके, रो रोते हुए गाना गाएगी, मेरे हस्बैंड मुझसे प्यार नहीं करते, वो ना गुत्थी वाला, वो कपिल शर्मा शो का, मेरे हस्बैंड मुझसे प्यार नहीं करते। तो क्राई करेंगे क्यों? क्योंकि अमन कैसा है, लो टेम्परेचर का है। तो लो टेम्परेचर से लो टेम्परेचर और क्राई से हो जाएगा क्रायोमीटर। याद करने का तरीका है, याद करना, ठीक है। इसी बहाने मैंने अमन के बारे में आपको बता दिया, बाकी आगे। अगला, भारत रत्न पाने वाली पहली भारतीय महिला। सर रोहित आउट हो गया है तो हो जाने दो ना, हो जाने दो आउट, तुमको बड़ी दिक्कत है, आउट हो गया है, पढ़ लो बेटा। वो डेली भी आउट हो जाएगा ना बेटा, तो भी उसकी इतनी संपत्ति है कि तुम्हारे हमारे जैसे डेली चालीस खरीद के बेच देगा वो, पूरी जिंदगी पचास पचास हजार बार बेचेगा तो भी उसका पैसा खत्म नहीं होगा। छोड़ दो चक्कर, यहां देख लो अभी। भारत रत्न पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? इंदिरा गांधी, है ना, खुद को ही भारत रत्न दे दिए, है ना। नेहरू जी ने नेहरू जी को भारत रत्न दे दिया, इंदिरा जी ने इंदिरा जी को भारत रत्न दे दिया। अगला, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? बच्चों वाला क्वेश्चन है, काम करना जरा। पानीपत के बताओ जरा, पानीपत का पहला, दूसरा, तीसरा, फटाफट से तो कब लड़ा गया, क्या हुआ, कैसा हुआ, सारी बातें बता फटाफट, ठीक है। उसी तरीके से तराइन का बैटल, तराइन, तराइन का बैटल वन टू थ्री, फटाफट आंसर दो, कब लड़ा गया, किसके बीच लड़ा गया, कौन जीता कौन हारा, जल्दी जल्दी आंसर दो, जल्दी। अर्चिता, दिलीप, चंपक कली, मिथुन नाथ, शशांक पांडे, मंगना कुमारी, वाह बहुत बहुत सुंदर। पानीपत का तीन बैटल हुआ, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन और सत्रह सौ इकसठ। पहला बाबर इब्राहिम लोदी के बीच बाबर जीता, दूसरा होता अकबर हेमचंद हेमू के बीच अकबर जीता, तीसरा किसके बीच हुआ? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच में, जिसमें अब्दाली जीता, खत्म।
तराइन की बात करोगे तो पहला 1191, दूसरा 1192, तीसरा 1215। 1191 वाला गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में होता है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीतते हैं। 1192 जो तराइन का दूसरा बैटल है वो होता है किसके बीच में? आपके गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें गौरी जीतता है। और तीसरा होता है 1215 में इल्तुतमिश और यालदौज के बीच में तराइन का तीसरा बैटल, जिसमें इल्तुतमिश जीत जाता है। मतलब याद कर लेना बहुत आसान है। अगला, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जामा मस्जिद, फटाफट आंसर भाई जल्दी जल्दी। अच्छे क्वेश्चन से बाबू सारे एग्जाम में आ चुके हैं, उम्मीद करता हूं गलती नहीं कीजिएगा। धीरज कुमार सर मेरे गले में खराश है, कोई दवा बताइए। खराश पराश कुछ नहीं बाबू, अभी थ्रोट इन्फेक्शन लगातार चल रहा है। आपने देखा होगा पिछले बार दो दो बार हुआ था मेरे को, पिछले मंथ में मार्च में दो बार हुआ था। सर्दी जुकाम नहीं रहेगा, गले में भयंकर खराश होगा, ऐसा लग रहा होगा जैसे जुकाम होने वाली है, खांसी बहुत आ रही होगी। ये थ्रोट इन्फेक्शन है, कुछ मत करो, गर्म पानी पियो और भाप लो, स्टीम लो। स्टीम कैसे लेना है? पानी उबाल लो, उसके बाद टॉवेल डाल के मुंह से सांस लो, नाक से सांस लो, तो उससे स्टीम से कफ कटेगा, खांसी के माध्यम से कफ निकल जाएगा। दवाई वाई कुछ मत खाना, सब फालतू की बातें हैं। काढ़ा चाहो तो काढ़ा पी सकते हो, अदरवाइज स्टीम से चाहो तो कफ निकल जाएगा, चिंता मत करो। मेरे साथ भी हुआ था, पिछले मंथ में दो बार हुआ था, अब बहुत खतरनाक हो रहा है साला, ऐसा बोलने में अजीब से होता है। जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने। नेक्स्ट, लोकपाल या लोकपाल के समकक्ष नियुक्ति करने वाला पहला देश कौन सा है? लोकपाल या लोकपाल के समकक्ष नियुक्ति अपॉइंटमेंट करने वाला पहला कंट्री कौन सा था? जल्दी आंसर तो फटाफट जल्दी से, कौन था? बिल्कुल सिंपल है, स्वीडन। बड़ा फेमस क्वेश्चन है ये, 2009-10 में, 2010-11 में खूब पूछा था, उस टाइम पे चालू हुआ था क्या आपका लोकपाल, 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 है ना। फिर लोगों का चुनाव जीत गया तो गया तेल लेने लोकपाल, गया तेल लेने, कोई फर्क नहीं पड़ता लोगों को। जो उद्देश्य था कांग्रेस को हराना भगाना, वो सब हो गया लोगों का। नेक्स्ट, अगला, हाँ, कार्सिनोजेनिक रसायन, कार्सिनोजेनिक केमिकल कॉजेस। जो कार्सिनोजेनिक केमिकल होता है भाई साहब किसके लिए होता है? कैंसर, बड़ा खतरनाक होता है कैंसर, बच के रहा करो थोड़ा सा, है ना। <coughs> उलपटंग चीज थोड़ा कम खाओ, बड़ा डेंजरस भाई। अगला, आयन मंडल वायुमंडल की किन दो परतों के बीच आच्छादित करता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। आयन मंडल जो है किन दो परतों के बीच में है? हाथ फ्रैक्चर हो गया, पैर में पट्टी हो गई, अंशुमन केसरी, क्या हो गया? कहां चले गए थे? पकड़ लिया क्या किसी ने? हैं, कहां चले गए? हाथ फ्रैक्चर है, पैर में पट्टी बंधी है, है ना, कहां चले गए थे भाई? पकड़ गए क्या? तभी बोलता हूं थोड़ा ध्यान रखा करो यार, हैं, मेरे से टिप्स ले लेते अगर तो पकड़ नहीं जाते आप। बताओ।
आयन मंडल वायुमंडल किन दो परतों, देखो ऐसा कहानी है, सबसे नीचे है क्षोभ मंडल, फिर समताप, फिर मध्य, आयन और बहिर्मंडल। इंग्लिश में ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, आयनोस्फेयर और एक्सोस्फेयर, ऐसी है ना, ठीक है। यहीं पे समताप मंडल में ही ओजोन लेयर आती है, वो बात की बात है, इस, इसमें डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। अब क्वेश्चन पूछा कि आयन मंडल, आयन ना, आयन मंडल मतलब आयनोस्फेयर, तो आयनोस्फेयर ये है, ये एक्सोस्फेयर और मीजोस्फेयर के बीच में है, मतलब बाह्य मंडल और किसके बीच में है, आपके मध्य मंडल के बीच में। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बाह्य मंडल मध्य मंडल लिखा कहीं पे, कहीं लिखा, एक्सोस्फेयर लिखा कहीं पे, ठीक है, एक्सोस्फेयर कहां का लिखा ये, ठीक है, और थर्मोस्फेयर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चार इज राइट आंसर होगा, बिल्कुल ठीक, कोई दिक्कत नहीं, अलग अलग नाम लिख दें कई बार, कोई दिक्कत नहीं। अगला ना, संथारा खालिस्तान समुदाय का एक धार्मिक अनुष्ठान है। संथारा, संथारा संलेखना होता है, और अभी हमारे जैन गुरु विद्यासागर जी महाराज जो हैं उन्होंने संथारा किया, जिसे हमारे हिंदू रिलीजन में संन्यास कहा जाता है, संथारा संलेखना है ना, तो जैन रिलीजन का है, ठीक है। अगला, अंशुमन केसरी क्या हो गया, गाड़ी चला रहे थे क्या? अगला, राष्ट्रपति भवन का निर्माण खालिस्तान में हुआ था, कब हुआ भाई? अंशुमन केसरी सर यमराज से चार कदम दूर था, होली के दो दिन पहले। क्या हुआ भाई, ध्यान रखो यार, आड़ी गाड़ी थोड़ा दिक्कत है, क्या हो गया था, स्टोरी नहीं पता भाई क्या हो गया था, तो बताओगे तो पता चलेगी। Shiv Kumar Puhal, Puhal, are you from Haryana? Rahul, Rahul Kaushal, Ram Ram भाई। राष्ट्रपति भवन कब हुआ? वन नाइन वन जीरो, बच्चों वाला क्वेश्चन। अगला, वाह क्या बात, इनमें कौन सी संस्था भारत में repo rate reverse repo rate set करती है? जल्दी, कौन सी संस्था repo rate reverse repo rate को सेट करती है, कौन संस्था भाई? जल्दी, किरण निषाद, प्रियांशु, शशांक पांडे, आंसर तो जल्दी से। कौन सी संस्था repo rate reverse repo rate को सेट करती है? Repo rate, reverse repo rate, ये सारी सेट करती है, कौन करती है? आरबीआई करती है। कौन? आरबीआई। और ये जो करती है इस पॉलिसी को कहा जाता है मॉनिटरिंग पॉलिसी। क्या बोलते हैं? मौद्रिक नीति। क्या बोलते हैं? मौद्रिक नीति, मॉनिटरिंग पॉलिसी, ठीक है। अगर आप सरकार की बात करो तो सरकार लेके आती है फिस्कल पॉलिसी, राजकोषीय नीति, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सरकार दो इकोनॉमिक पॉलिसी बेसिकली दो ही प्रकार की है, एक फिस्कल पॉलिसी और एक मॉनिटरिंग पॉलिसी, बाकी सब कुछ फिर इसी के अंदर आता है। फिस्कल पॉलिसी जो है राजकोषीय नीति लाती है गवर्नमेंट, सरकार, और मॉनिटरिंग पॉलिसी कौन लाता है? आरबीआई। तो इसी के अंदर फिस्कल पॉलिसी में ढेर सारी पॉलिसी सरकार बनाती है, और मॉनिटरिंग पॉलिसी में आरबीआई जो है वो क्या करता है आपका repo rate, reverse repo rate, बहुत सारी चीजें होती है। अगला, कौन सी पुस्तक सलमान रश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? Shame, midnight children, an area of darkness और द सैटेनिक वर्सेस। इंग्लिश में पढ़ना, हिंदी मत पढ़ना, जल्दी।
वाह क्या बात, कौन सी? एन एरिया ऑफ डार्कनेस जो है वो सलमान रश्दी नहीं। नेक्स्ट, उस लेखक का नाम बताइए जिसने अपनी पुस्तक an era of darkness, same question. अगला नेक्स्ट, ठीक है, वो नहीं लिखी गई थी, सलमान रश्दी ने नहीं लिखा, किसने लिखा था? शशि थरूर। अगला, उस भौतिक वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है और 1932 में इसे नोबेल प्राइज मिला। ये बड़ा फेमस क्वेश्चन है, कई बार पूछ चुका है। सर आप सिद्धू मूसेवाले को भी फॉलो करो, बहुत अच्छा पंजाबी सिंगर था। हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा पंजाबी नया लड़का था बेचारा, है ना। लेकिन यार मेरे गाने का टच थोड़ा अलग सा बताऊं मैं आपको, पता मैं ना बहुत धूम धाम रैप नहीं सुन पाता। मैंने कोशिश भी की कि दुनिया जैसी आगे चल रही है तो थोड़ा सा, अब जैसे चार लोग बैठे हैं तो आजकल नए नए लड़के जो होते हैं वो रैप सुनते हैं, इंग्लिश गाने सुनते हैं, धम धूम धम सुन लेते हैं। लेकिन मैंने कई बार चेंज करने की कोशिश की, चेंज नहीं हो पा रहा। मेरा टेस्ट आज ही वही है कि वो कुमार सानू, उदित नारायण, नुसरत फतेह अली खान, इस टाइप का शौक है। कव्वाली, लोकल गाने सुनना, जैसे हमारे यहाँ राई सुनना, इस टाइप गाने का शौक है। मैंने खूब कोशिश की बट हो नहीं पा रहा मेरे से, ठीक है। तो कई बार ऐसा लगता है कि यार गाने के मामले में थोड़ा पिछड़ा हूं मैं, दुनिया बहुत आगे निकल चुकी है, मैं आज वहीं भी रुका हुआ हूं जहां पहले था। 1932 चैडविक, है ना, ठीक है। चलो next, sir Thomas Roe England के राजा जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल सम्राट के दरबार में आया? किसके दरबार में आया था? सर थॉमस रो। जल्दी आंसर दीजिए, फटाफट आंसर दीजिए। वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना और चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, जहां जहां पॉसिबल हो पाए। <coughs> सर थॉमस रो इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में मुगल सम्राट के पास आया। किसके पास आया था? जहांगीर के। नेक्स्ट, अगला भजन सुनता हूं मनीषा वैष्णव। मेरी आपको बता दूं, मेरी यूट्यूब में एक अलग से प्लेलिस्ट बनी है जो आप, आप लोगों को नहीं दिखी होगी, क्योंकि वो प्लेलिस्ट मैंने बनाई है प्राइवेट करके। उस प्लेलिस्ट में लगभग 400 प्लस गाने हैं भजन के, बहुत अच्छे अच्छे भजन हैं, मैं सुनता हूं। इनमें से कौन सा शब्द घरेलू कुत्ते के वैज्ञानिक अध्ययन को संदर्भित करता है? Which of these words refers to the scientific study of domestic dogs? जो डोमेस्टिक डॉग होते हैं, घरेलू कुत्ते होते हैं, उनको रिफर करता है कौन सा है? जल्दी, हाँ ये सदाबहार बोल सकते हो आप, बहुत सुंदर। कौन सा होता है आपका? किनोलॉजी। बंदी बहुत शानदार। अगर आपकी मैथ्स और रीजनिंग ऐसी होगी ना कसम से, तो आप आग लगाने वाले हो, आग कसम से। मतलब जिस तरीके का जीके आपका है, अगर इसी लेवल की मैथ्स रीजनिंग होगी ना, तो भाई इस लड़के की नंबर वंबर ले लो, फोटो वोटो खींच लो, ये लड़का टॉपर रैंक में लिस्ट में आएगा, टॉप हंड्रेड। कोई भी एग्जाम देगा उसमें टॉप हंड्रेड में नाम रहेगा ही रहेगा। मैं क्या जीके आता है इसको यार, literally I am very happy, very thrilled. अगला, प्राचीन शहर हम्पी के खंडहर विजयनगर की राजधानी किस वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित है? जल्दी, <laughs> चंपक कली सर अब अपने पाप भी बैलेंस ही तो करने हैं, तो भजन तो सुनते होगे। हाँ बताता हूं, ये कर्नाटक में देखो बाबू कहानी ऐसी है कि हमने जितने पाप किए हैं ना, तो नरक तो फिक्स है एक, दूसरा जितने हमने पाप किए हम कितनी भी कटौती करेंगे गरम तेल की कढ़ाई में तो डुबाएंगे ही डुबाएंगे। अब उसके बाद में गरम तेल की कढ़ाई में अगर एक बार डुबा दिए तो फिर चाहे दस बार डुबाएं, चाहे दस लीटर तेल ऊपर से डालें, चाहे गैस थोड़ा तेज कर दें पांच नंबर पे, एक बार जो डूबे जो दर्द है पर वो पीक है, उससे ज्यादा नहीं हो सकता ना, है ना। तो होना तो ठीक है, तो उसके लिए तैयार रहो, ठीक है। Karnataka is right. Next, WFP संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? डब्ल्यूएफपी का हेडक्वार्टर कहां पे है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहां पे है? जल्दी आंसर दो फटाक से। वाह बहुत सुंदर, कहां पे है? रोम। रोम रोम तेरा नाम पुकारे, एक हुए दो नयन हमारे। नेक्स्ट, लगभग 600 वर्षों तक परित्यक्त रहने के बाद सांची की खोज किस वर्ष की गई थी? सांची सर नरक और स्वर्ग सब यही है। स्वीटी कश्यप, ठीक है, लड़की हो इसका कुछ नहीं बोलूंगा बेटा तुमको, खुश रहो। <coughs> बहुत सुंदर। तो कब की गई थी? वन एट वन एट, क्या बात, one eight one eight is right answer. Next, वयोवृद्ध स्वतंत्रता सेनानी समाज सुधारक नारीवादी सावित्रीबाई फुले भारत के किस राज्य से थी? सावित्रीबाई फुले भारत के किस राज्य से थी? One eight one eight is right answer. Jaideep, बहुत सुंदर, कहां से थी? महाराष्ट्र, ज्योतिबा फुले, ठीक है। नेक्स्ट, कोलाथुनाडु, वल्लुवनाद और थेक कुमकूर किस राज्य के प्राचीन छोटे समय के साम्राज्य थे? बड़ा शानदार क्वेश्चन है। जल्दी। कोलाथुनाडु, वल्लुवनाद और थेक्कुमकूर भारत किस राज्य में प्राचीन छोटे समय के साम्राज्य हैं? केरला के। Kerala is right answer. Next, हाँ, जीएसटी परिषद द्वारा लॉटरी पुरस्कारों के लिए एक समान जीएसटी दर क्या तय की गई है? जो लॉटरी पोटरी लगती है ना, उसके लिए जीएसटी कितना होता है पता आपको? 28% होता है। मतलब अगर आपकी एक करोड़ की जीएसटी लॉटरी लगी है तो एक करोड़ की लॉटरी में आपको 28% जो है आपको, जैसे यदि केबीसी दिखाता है ना, केबीसी है ना, ठीक है, केबीसी दिखाता है ना, केबीसी <coughs> कि मान लो एक करोड़ जीत गया तो एक करोड़ घर लेके नहीं जाते हो, अट्ठाईस परसेंट जीएसटी माइनस करो पहले वहां से, बहुत सारे टैक्स लग जाते हैं दादा। उसके हाथ में कितना आता है, खूब ज्यादा आता होगा तो पैंसठ लाख के आसपास, ज्यादा नहीं आता होगा। अगला, इनमें कौन सी हड्डी मानव कान का हिस्सा नहीं है? कौन सी हड्डी है जो मानव कान का हिस्सा नहीं? कान की हड्डी होती है ना, ढेर सारी हड्डी होती है, उनमें कौन सा कान का हिस्सा नहीं है? और नहीं है तो किसका हिस्सा है ये भी बता दो जल्दी। वाह वाह, बहुत सुंदर। कौन सा? फीमर। फीमर जांघ की होती है, लेग की, ये थाई है ना। अगला, कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच मौजूद होती है? Which of the following gland is present between the lungs? कौन सी भाई, जल्दी। वाह, एक है, बहुत शानदार। जयदीप कुमार, वेरी गुड। कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच मौजूद नहीं है? कौन सी है? थाइमस, ठीक है, थाइमस जो है मौजूद होती है किसमें? फेफड़ा। नेक्स्ट, अगला, हर्यक राजवंश के शासक अजातशत्रु खालिस्तान का बेटा था। अजातशत्रु किसका बेटा था? जल्दी फटाफट आंसर दो। पिट्यूटरी कहां? चंद्र जसरोतिया मार खाएगा क्या? पिट्यूटरी ग्लैंड फेफड़े में कब से होने लगी? घुटने में तुम्हारे, घुटने में पिट्यूटरी गधे। किसका? बबुना, बी ए यू एन, बबुना, ऐसा तो बबुना, बबुना ना, B A U N, B for Bimbisara, तो हर्यक वंश का पहला राजा है बिंबिसार। ए मतलब अजातशत्रु, उसका बेटा उदयन तीसरे नंबर पे, और चौथे पे है नागदशक। B A U N, Bimbisara, Ajatashatru, Udayin और नागदशक। अगला, कौन कशेरुकी प्राणी नहीं है? Which of the following is not a कशेरुकी प्राणी? जल्दी। वाह, नागदशक भी लिख दो, अंशुमान केसरी, उसमें नागदशक भी ऐड कर दो, बी ए यू एन, ऐसा बी ए यू एन, है ना। कौन सा नहीं है? स्नेल। अगला, बोर्रा गुफाएं भारत के पूर्वी तट में किस पहाड़ी पर स्थित है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन, कहां पे है?
प्रभात रंजन सर आज मैं बहुत गलत काम करके आया हूं, शर्म आ रहा है मुझे बताने में भी। पोटी खाली क्या? इससे ज्यादा गलत काम क्या ही होगा। बोर्रा गुफाएं भारत की पूर्वी तरफ किस पहाड़ी पर स्थित है? कुछ भी लिखते रहता है लड़का, किस दिन भयंकर कुटेगा मेरे से। जल्दी, बहुत सुंदर, कहां पे है? आपके अनंतगिरी पहाड़ी में। नेक्स्ट, अगला, कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? नंद वंश का अंतिम शासक कौन था भाई? नंद डायनेस्टी का अंतिम शासक, नंद डायनेस्टी का अंतिम शासक कौन था? प्रभात रंजन किस दिन पेलर मत जाना बेटा, बहुत गंदा मारूंगा किस दिन तुमको मैं। आंसर देने के अलावा सारी नौटंकी करा लो, डेली का ये काम है इसका, बैल बुद्धि। इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन चल रहे हैं, देखो उसका अलग ही चल रहा है बेटा, पढ़ लो। 75 क्वेश्चन डेली होते हैं, आठवीं क्लास है, आठ इंटू सेवेंटी फाइव कितना होता है? जितना भी होता होगा, कितना होता है? पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, डेढ़ सौ इंटू चार, क्या बात, पंद्रह चौके साठ, छह सौ क्वेश्चन। देखा मेरी मैथमेटिक्स, जुगाड़ से आंसर होना चाहिए। छह सौ ना पक्का, पचहत्तर इंटू आठ छह सौ होता है, ठीक है। Six hundred question previous year paper के, वो भी एसएससी के अच्छे क्वेश्चन हैं, बच्चों वाले क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन हैं। ऐसी हिस्ट्री करा डाली, polity, geography, economics, miscellaneous, sports, art, बहुत सारा हो गया बेटा, पढ़ ले। तो नंद अंतिम शासक कौन था? धनानंद अंतिम शासक, ठीक है। नेक्स्ट, कौन सा सिरका का प्रमुख घटक है विनेगर का? सिरका का प्रमुख घटक कौन सा है? प्रवीण, very good. Surya Kumar Yadav sir चश्मा क्यों लगाए हैं? आंखों में दिक्कत हो जाती है इस कारण चश्मा लगाया बाबू। सिरका का प्रमुख घटक कौन सा है? एसिटिक एसिड सिरका का प्रमुख घटक है, ठीक है। नेक्स्ट, बंबई जिसे अब मुंबई कहा जाता है, गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला किस वर्ष रखी गई थी? बंबई जिसे मुंबई बोलते हैं, गेटवे ऑफ इंडिया जो है इसकी आधारशिला किस वर्ष रखी गई थी भैया? गेटवे ऑफ इंडिया, दो चीज, एक इंडिया गेट है, मैं जब शुरू शुरू में पढ़ता था ना तो मैं कंफ्यूज हो जाता था कि यार India Gate Gateway of India में एक ही है क्या? ऐसा नहीं है, अलग अलग है। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है और इंडिया गेट कहां पे है? दिल्ली में। Clear? Gateway of India Mumbai और इंडिया गेट कहां पे है? दिल्ली में। तो गेटवे ऑफ इंडिया की न्यू की अगर बात करोगे, न्यू समझते हो ना, न्यू, बस वन नाइन वन थ्री। नेक्स्ट, अगला, ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभयारण्य कर्नाटक के किस जिले में है? आजकल ऐसे सवाल पूछता दादा, जरा ध्यान देना, ऐसे सवाल आजकल आने लगे हैं, जिलों का नाम पूछता है साला, जरा थोड़ा ध्यान देना। ब्रह्मगिरी <coughs> वन्यजीव अभयारण्य कर्नाटक के किस जिले में है? ज्योति बैरवा, वाह, बहुत सुंदर, कोडागू। नेक्स्ट, जब हम प्याज काटते हैं तो सिंथेज एंजाइम प्याज के अमीनो एसिड सल्फॉक्साइड को किस एसिड में बदल देता है? क्या शानदार क्वेश्चन है, ntpc के सवाल है। अर्चिता सर फोन पर पानी गिर गया था, सॉरी, अब आंसर क्या हो गया? ध्यान रखो भाई, आनी पानी से खराब हो जाएगा मोबाइल, ध्यान दो थोड़ा सा। हम प्याज काटते हैं तो सिंथेज एंजाइम प्याज के अमीनो एसिड सल्फॉक्साइड को किस एसिड में बदलता है? सल्फेनिक एसिड में, पक्का। नेक्स्ट, वाह यार मतलब बहुत सुंदर। कौन सा त्योहार देवताओं का आनंदमय निर्माण है? जल्दी, which of the following festival is merry making of the gods? देवताओं का आनंदमय, क्या कौन है? ग्रीन टी की वो है, मिंट है। चलो आंसर दो, कौन सा फेस्टिवल है भाई? लाई हरोबा, वाह बहुत सुंदर। अगला, लेडी विलिंगडन पार्क के नाम से जाना जाता है, लेडी विलिंगडन पार्क किसे कहा जाता है? वाह यार मनीषा वैष्णव, बहुत शानदार बेटा। मानसी वेरी गुड, कुनिका बहुत शानदार, वाह। लोधी गार्डन को क्या बोलते हैं? लेडी विलिंगडन पार्क के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, अगला, माधवपुर मेला किस राज्य में भाई? माधवपुर मेला, जल्दी फटाफट, अच्छे क्वेश्चंस हैं। सर ध्रुव राठी का नया वीडियो आ गया है, डरा हुआ डिक्टेटर, ठीक है देख लेना। तो गुजरात क्लियर, आज के लिए इतना ही। चलो तो अपना ध्यान रखो, पढ़ाई करो खूब से, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care.